नवस्कार दोस्तों स्वागत यापका फार्मरोक्स के यूटूब एजिकोस्टन चनल में आज के ओड़े लेक्चर भी हम डिटेल में स्टेडि करेंगे कि ब्रेस साइस को किस तरह से हम बढ़ा सकते हैं कौन से ऐसे अलग-अलग तरीके यूज होते हैं ब्रेस साइस को इंक्रिस करने में और सीखेंगे ब्रेस एनलार्जमेंट के बारे में डिटेल में तो सुरू करते आज का लेक्चर और जानते हैं कि कौन से ऐसे अलग-अलग रिजन्स होते हैं कि जिसके करें ब्रेस साइस जो इंक्रिस नहीं होती कौन से ऐसे हम safe तरीके use कर सकते हैं कि जिससे आप breast के size जो है वो बढ़ा सकते हैं तो शुरू करते हैं आज का lecture और जानते हैं breast enlargement के बारे में तो ऐसे ही समझो कि आपको detail में सिखना है अलग-अलग बीमारियों के बारे में अलग-अलग medical conditions के बारे में दावायों के बारे में उनके use के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं तो ये course join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी तो आता है topic पे और समझते हैं breast enlargement के बारे में तो उससे पहले मैं आपको breast के बारे में कुछ बता दू कि breast का जो main काम होता है कि जो lactation period होता है उसके दवरान milk production करने का और उसको secret करने का जो वो काम होता है उसके लिए अलग-अलग glands present होती है breast के अंदर तो यहाँ पे जो आप diagram के अंदर देख रहे है तो उसके अकड़ूंट मैं आपको समझा दू कि यह जो आप purple color का जो एक बाग देख रहे है यह जो पूरा purple color का है तो उसको milk gland कही जाती है कि जो milk को तयार करने में जो वो help करती है और यह milk duct होती है कि जो nipples के साथ जो वो connected होती जो milk को secret करने में जो वो मदद करती है उसके अलावा जो part आप देख रहे हैं जो yellow color का जो पूरा आग आप देख रहे है वो खासकर fat होता है तो breast की जो size होती है वो mainly depend करती है कि उसके अंदर कितने amount पर fat जो है वो present है बाकि जो उसका primary जो structure होता है वो specially milk production के लिए जो glands होती है उसका होता है तो अलग-अलग आप उसके अंदर glands देख तो fat होता है fat के लिए अलग-अलग tissues आई होती है glandular tissues होती है connected tissue milk production के लिए lobules होती है ducts होती है और lymph node और ligaments वगेरा उसके अंदर present होती है तो यहाँ पर जो आप एक structure देख रहे है कि यह diagram के अंदर यह पूरा red color का बाग देख रहे है तो वो जो पूरा एक portion है कि जिसको हम imagine कर सकते कि इस तरह से जो graphs होती है उसका समानलो बंच है उस तरह का यह पूरा एक बाग होता है तो यह जो anatomy जो breast के अंदर होती है उसका main काम होता है milk को produce करना और उसको secret करना कि जब भी lactation का period होता है तो उसके अलावा जो भी बाग आप यहाँ पे देख रहे हैं तो वो होता है fat का होता है तो जो healthline.com के अकुरूंट हम देखे तो breast जो है वो mainly उसका बाग बाग जो है वो fat tissues का बना होता है और उसकी size जो है बढ़ सकती है कम हो सकती है depend on कि आपके सेर में fat कितना बढ़ रहा है या फिर fat कितना कम हो रहा है तो वो body weight के साथ भी include होता है कि मानलो आपका body weight अचानक से कम हो जाता है तो भी breast size जो हो कम हो सकती है और body weight समझे कि अचानक से बढ़ता है तो उसके according to भी कुछ लोगों के अंदर समझे कि fat काफी जमा हो रहा है breast की जो tissues होती है वाँ पे तो उसके करण भी उसकी size जो हो बढ़ सकती है तो अब बात करते हैं कि कौन से ऐसे अलग-अलग reasons है जिसके करण breast की size जो इंक्रीज नहीं होती है या फिर breast की size आपको small feel होती है तो सबसे पहला एक reason होता है genetic मनलब की जो genes होते हैं वो parents के थ्रू मिलते हैं आपको तो उसमझे के parents में भी या फिर आपके family history में जो महिला है ladies उनके में भी यह same problem है तो वो आगे भी आ सकती है तो यह genetic factor बनता है small breast के लिए फिर दूसरा एक reason हम देखे तो suddenly आपका वज़न जो वो कम हुआ है अचानक से किसी बीमारी के करण या फिर आपने कोई से ऐसी heavy exercise की है तो उसके करण समझे कि आपका वज़न अचानक से कम हुआ है तो भी यह problem हो सकता है फिर जो body mass index के हम बात करेगे कि आपका BMI normal है तो चलो ठीक है पर normal से नीचे जा रहा है कि आप underweight में जा रहा है जितने ही आपकी height के according to जो आपका वज़न होना चाहिए वो काफी ज्यादा कम है जिसको हम underweight कहते है या फिर उससे भी नीचे आता है तो severe thinness के condition के जिसको हम कहते है दुबलापन की condition या फिर आप काफी ज्यादा पतले है तो ऐसे condition में भी ये जो है वो condition produce हो सकती है एक और reason देखें तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका BMI समझो कि severe thinness में है 16 से कम है तो भी ये condition produce हो सकती है moderate thinness में है या फिर normal से नीचे आपका BMI है फिर एक reason यह है कि जो puberty का phase होता है कि जब से first time period सुरू होते है कि जिसको हम मिनार की कहते है तो उसके बाद जो reproductive age होती है उस दौरान estrogen का level जो वो शरीर में change होता रहता है पर जो main puberty का period होता है तो उस दौरान जो जितना estrogen secret होना चाहिए वो समझे कि proper estrogen नहीं बन रहा या फिर जो जिसको age के according to estrogen प्रॉपर आपके सेरीर में होना चाहिए वो ना हो तो भी यह condition जो वो produce होती है फिर micromastia की जो हम condition कहते है कि medical terms में कि जिसको micromastia कहते है तो यह भी एक reason बनता है small breast के लिए फिर mal nutrition की जो हम बात करते हैं कि आपको proper nutrition ही नहीं मिला because वहाँ पे जो जिसे मैंने आपको anatomy उसकी दिखा है तो जो fat है तो fat समझे के proper जमा नहीं होता तो fats जमाना होने का एक reason यह भी हो सकता है कि आपको proper nutrition नहीं मिला because जो breast की tissues होगेरा होती है glands जो होती है उनको development के लिए proper nutrition की जरूरत होती है पोसक तत्वों की जरूरत होती है पर आपको proper nutrition नहीं मिला तो nutrition ना मिलने के करण भी यह problem जो हो सकती है तो एक important fact यह आपको मैं सबसे बहले समझा दू आगे treatment के तरीके समझने से पहले तो जो breast की size होती है उससे breast feeding के उपर कुछ भी असर नहीं पर दा breast की size कितनी भी है छोटी भी है या फिर large size है तो milk production के उपर कुछ भी फरक नहीं पर दा mainly जो है कि सिर्फ breast enlargement को इसी लिए करवाता है कि जो physical attractiveness जो वो produce करनी है तो उसी के लिए जो ये अलग-अलग तरीके use किये जाते हैं तो treatment में सबसे पहला हम बात करेंगे कि जो nutrients की बात करनी कि आपको nutrients नहीं मिल रहा है breast tissue के development के लिए तो वो nutrients आपको कहा से मिलेगे तो सबसे पहला nutrients का source रहे कि आपके लिए green leafy vegetables मतलब कि जो हरे पत्ते वाले जो सबजिया होती है अलग-अलग वो आपको खाने में include करनी चाहिए कि आप week में एक बार या फिर week में दो बार at least इस तरह की सबजिया include करते हैं आपके diet के अंदर फिर इसी के साथ आपको balance diet अच्छे से लेना है कि जिसके अंदर आप consume कर सकते हैं अलग-अलग soy product मतलब कि जो soya bean जो हम कहते हैं उसके related जो अलग-अलग products होती है जैसे कि आप यहापे आप देख सकते हैं कि आप soya bean include कर सकते हैं diet के अंदर soya milk आता है soya bean का जो floor आता है जो इसका जो आटा होता है वो आप यूज कर सकते हैं अलग-अलग food products बनाने में soya sauce यूज कर सकते हैं soya bean oil consume कर सकते हैं sprouts वगेर आप खा सकते हैं फिर जो tofu आता है वो भी आप include कर सकते हैं diet के अंदर फिर तीसरा एक है important diet के अंदर include करना वो है अलग-अलग dairy products जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप milk वगेरा अच्छे से consume कर सकते हैं regularly फिर उसकी जो अलग-अलग products हो देखला है कि आप cheese ले सकते हैं पनीर ले सकते हैं योगर्ट वगेरा का आप यूज़ कर सकते हैं कि जिससे proper आपको body को जो यह वो fat मिलता है और वो fat दिरे-दिरे आपके breast tissues के अंदर भी जम्मा होने लगता है कि जिससे उसका जो है वो development होने लगता है फिर यहाँ पर एक important hack है कि जो fenugreek जो हम कहते हैं कि जिसको हम हिंदी में simple mathi के बीच कहते हैं कि जो mathi होती है वो हम use करते है अलग-लग diet के अंदर तो वो आपको include करना चाहिए आपके खाने पिने के अंदर कि जिससे भी यह problem जो है आपका salt हो सकता है फिर LC के जो बीचाते हैं कि जिसको हम flaxseed के ते तो जिससे हमारा एक tradies होने कि आप खाना खाने के बाद कई बार मुखवास वगेरा यूज़ करते हैं तो उसमें आप यह include कर सकते हैं regularly उसी के लावा जो soft होती है कि जिसको final seed के ते वो भी आप यूज़ कर सकते हैं खाने के बाद या फिर किसी भी टाइप उसको जो ही वाप यूज़ कर सकते हैं फिर अब बाद आती है dry fruits की तो nuts भी यहाप एक काफी important बनते हैं कि अगर आपके breast tissues अच्छे से develop नहीं हो रही तो उसको develop करने के लिए आपको जो है वो अलग-अलग nuts खाने चाहिए dry fruits के अंदर जो भी आपको अलग-अलग पसंद हो जैसे आप यहाप आलमंड वगेरा देख सकते हैं फिर काजू अगेरा है बादाम है पिस्ता है वगेरा जो आप यूज कर सकते हैं फिर आगे बाद आती है कि आपको diet में papaya भी यूज करना चाहिए तो यह भी काफी important है breast tissues को develop करने के लिए अब ध्यान यह रखने कि अकर आप pregnant है तो acid condition में आप उसको use ना करें अब बात आत होता है कि जैसे हमने अब मैथी के बात करें तो आप खाने में भी यूज कर सकते हैं सादो जाद उसका oil आता है तो वो oil से अच्छे से मसाज करना होता है तो उससे भी breast tissues जो है अच्छे से develop होती है तो यह एक option है उसके अलावा समझो कि आप almond oil भी यूज कर सकते हैं तो यह कौर्ड लिवर oil का भी यहां पर अच्छा option बनता है फिर देखे तो olive oil से भी आप मसाज कर सकते हैं उसके लावा दूसरे एक option बनता है सतावरीक का जो oil आता है वो आप खास include कर सकते कि जिससे breast issues जो अच्छे से develop होती है फिर आगे बात करें paste की तो जो मसूर की जो डाल होत जाती है और यह fine paste को breast के उपर जो लगाना होता है और यह paste हम जो कि अच्छे से dry हो जाती है उसके बाद जो उसको wash करना होता है तो यह भी एक natural remedies बनती है breast size को increase करने के लिए फिर आप दूसरे options हम देखे कि सबसे पहले हमने diet के बात की फिर massage के बात की उसी के साथ साथ अलगलग options देखते है योगा के जैसे कि गो मुख आसन का option बनता है बालासन का आपके पास option बनता है चक्रासन है भुजंग आसन है उसके अलावा आप देखे तो डॉल्फिन पोस वगरा है तो यह जो अलगलग योग और उसके आसन वगरा है उसके वीडियो आपको internet के अल काफी painful भी बनता है कही बार as well as उसके बहुत सारे side effects भी है कि जिससे हम specially advice जही करेंगे आपको कि कभी भी आपको surgery जो यह नहीं करवा नहीं चाहिए because उसके बहुत सारे side effect है कि जैसे भी सबसे पहली हम side effects देखे तो breast में pain हो सकता है उसके गरण infection भी हो सकता है फिर जो nipples और breast की जो senses होनोते है उसमें जो वो असर आ सकती है वो कम हो सकती है फिर बढ़ सकती है फिर implant की जो position होती है वो change होती जाती है जिसके करण आपको uncomfortable के बार फिलोता है implant का leakage होना या फिर उसका rupture होना ये एक problem हो सकता है कि जिसके करण आपके breast areas के अंदर infection हो सकता है और scared tissues का development भी हो सकते है तो इसके करण क्या होता है कि काफी ज़्याद आगे जाके आपके life में complications हो सकते है तो यह option जो आपको कभी भी जो चूज नहीं करना है जैसे हमने जो natural remedies के बात की as well as जो अलग-अलग योग आशन्स के हमने बात की वह आपको जो खासकर यूज करने चाहिए फिर आगे एक advice यह है कि आपके जो पैसे हैं वह आपको अलग-अलग ऐसे products कि जो हम कई बार internet पर आप समझो कि search करोगे तो आपको ऐसे thumbnails मिल जाएगे ऐसे कुछ आपको videos मिल जाएगे कि आपको 100% guarantee देते हैं कि आप यह product लगा लो वो product लगा लो यह use कर लो यह use कर लो पर वह आपको कभी भी use ने कहा है because यह products जो खासकर कैसी होती है fact होती है तो आपके जो time है as well आपके पैसे वो कभी भी waste नहीं करने चाहिए इस तरह के product के जो claim करती है और यह जो claim होता है वो false claim होता है कभी भी यह चीज़े जो असरदारग नहीं होती जो हमने बात की neutral remedies की वो ही आपको करना होता है और आपक cause कि ऐसा नहीं है कि कुछ दिनों में ही यह problem जो यह फिर यह condition हो जाए आपको थोड़ा wait करना होता है और यह natural तरीके उने से time भी लेते हैं फिर यह main यह बात है कि जैसे मैंने आपको समझे कि only use the natural remedies कि जो हमने यहाँ पर यह video के अंदर डिस्कूस के बारे में दवायों के बारे में medical conditions के बारे में तो आप medicine course को जोईन कर सकते हैं फार्मा रोक्स के अब उपर तो यह course जोईन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best